कोरोना वाईरस ना वत्ता प्रकोबने कारणे देश मत्री जी मेस उदी लोकडाउन लंबावी देवा मा आवियू छे त्याले हजी गणा लोको एवा छे कि जे लोकडाउन नुप पालन नथी करता औने पोता नी साथे शमर्ण देशने खत्रामा नाखी रहा छे आ दर्म्या पालन ना करता लोकोंने आड़े हाथ लेता बहुच अगत्यानी वातों कही छे यह कमाल है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए नर्सेज आपकी जान बचाने के लिए और आपने उन्टे पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वह वो हॉस्पिडल से भा भाग रहे हो जिन्दकी के और भाग रहे हैं मौत के और भाग रहे हो अगर यह डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पर नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाट में यह चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे और पूसमें को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बेटर है कि यह बिना क्षाए बिये यह वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी पहली जा रही है अगर आपके अक्शन इसे नहीं होते तो पुलीस के लिए अक्शन इसे नहीं होते अगर आपके अक्शन इसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वारिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खताम हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भाद वर वाप कि इतने भाद वर इतने तकत वर वर वाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उनकी अर्ति उठावगे इतना जिगर है आप ने क्यों आप यमराज और मलेकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इननल्ला है और राम नाम सकते हैं और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसकी भी दो ही है एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे हम बिसाइट करो